तो हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी आप सभी का स्वागत है एक और मज़दार वीडियो में दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ बेवकूप लोगों के मज़दार मज़दार कारणा में दिखाने वाला हूँ जिनको देखने के बाद आप लोग भी कहोगे मजाया और अब मैं साधियों में डांस करने वाले महान कलाकारोगी बात कर लेता हूँ जिनको इंडियास बेल डांसर में 50-60 गोल्ड मिडल तो मिल चुके है यह सो कौन डांस करता है भाई अब तुम इस पापा की परी को देख लो जो स्टेंड डाउन करके ही स्कूटी चला रही थी और हमारे भाईया ने बोला मेडम स्टेंड तो उठालो तो दिदी ने ये कांट कर दिया वारी पापा की परीयों मानना पड़ेगा आप लोगों को अच्छा हुआ भाई ने स्टेंड की जगे स्कूटी नी बोला वरना ये पापा की परी तो स्कूटी को कंदे पर उठा कर चल देती और अब तुम इस परी को देख लो जिसने अपने प्लैन को गटर के गड़े में लेंड करवा दिया क्यों होड़े अरे दिदी ये अंडरपास नहीं है जो आप अपने प्लैन को कई भी गुशा रहे हो क्यों होड़े अरे अरे प्लैन को कई भी गुशा रहे हो अब देखो यार मैं तो इन सभी क्लिप्स को देखकर ये गर उसे कह सकता हूं कि हमारा देश बहुत तरक्की कर रहा है यार जैसा कि आप लोगों ने भी देखा होगा कि हमारे देश में लड़किया ही जादे मातरा में आईबरो बनवाती है लेकिन यार हमारे इन भाई साब ने तो कमाल कर दिया अब यार यार यही देखना बाकी रह गया था अब यार भैस का आईबरो कोन बनवाता है भाई और यार कुछ लोगों की इतनी फूटी किसमत होती है कि उनका कोई भी काम ठीक से नहीं होता अब तुम इन भाई साब को देख लो जो यहाँ पर मचली पकड़ने की कोसिस कर रहे है लेकिन यार थोड़ी देर बाद इन भाई साब के जाल में जैसे ही मचली आई तो भाई साब का खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा अब यह बजा आईगा ना भिलू बताओ भाई साब के यहाँ पर एल लग गए यार मचली के साथ में जाल भी पानी में चला गया और यार आप लोगों ने बहुत से डांस देखे होंगे लेकिन अब जो मैं आपको डांस दिखाने वाला हूँ उसको देखने के बाद आपके होस उड़ जाएंगे अब यार लड़ाई करते टाइम डांस कौन करता है भाई और अब तुम इस गायक कलाकार से मिलो जो इस स्टेज पर गाना गाने के लिए आई थी लेकिन यार यह पापा की परिया है यह उड़ना कभी नहीं भूलेगी कहां से आते ही